जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे आईएसएल के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा मुंबई सिटी एफसी और चेन्नईयन एफसी के बीच में। तो काफ़ी अच्छा मैच होने वाला है, काफ़ी अटैकिंग प्लेयर्स हैं दोनों ही Team में। बट एक बैड न्यूज़ है चेन्नई के लिए, एल खयाती स्क्वाड में नहीं होंगे क्योंकि वो इंजर्ड हो गए हैं। और I think एक और उनके स्ट्राइकर हैं कैरी कैरी, वो भी इंजर्ड हैं, वो भी स्क्वाड में नहीं होंगे। तो ये काफ़ी बड़ा सेटबैक है चेन्नई के लिए। अदरवाइज़ एक बहुत ही अटैकिंग गेम देखने को मिलता अगर एल खयाती भी खेलते तो। खैर एनीवेज, बात करते हैं दोनों टीम्स के लाइनअप्स की। एक बार स्टैंडिंग्स देख लेते हैं पहले। तो क्लियरली मुंबई सिटी दूसरे नंबर पे है, अभी तक दस मैचेस खेले हैं इस लीग में और एक भी मैच नहीं हारी है। तो बेस्ट Team है इस लीग की आप कह सकते हैं। तीस गोल मारे हैं दस मैच में, दस ही गोल कंसीड किए हैं। तो one of the best attacks in the league, ठीक है। और डिफेंस भी काफ़ी अच्छा है। वही चेन्नई एफसी की बात करें तो सात मैचेस सॉरी सेवन्थ पोजीशन पे हैं। दस मैचेस में चार मैचेस जीते हैं, दो ड्रॉ किए हैं और चार हारे हैं। दस में बीस गोल मारे हैं, तो अटैक इज़ गुड. और इक्कीस गोल खाए हैं, that means defence is not good. तो होम और अवे फॉर्म भी देख लेते हैं एक बार। तो मुंबई का होम फॉर्म पाँच में से तीन मैच जीते हैं, दो ड्रॉ किए हैं, पाँच में तेरह गोल मारे हैं और सिर्फ चार गोल कंसीड किए हैं। तो डिफेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अटैक काफ़ी अच्छा है, तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया Team है। चेन्नई एफसी की बात करें अवे फॉर्म तो फोर्थ पोजीशन पे है, कोई बहुत ख़राब नहीं है, बल्कि इनफैक्ट अच्छा है इनका। चार में से तीन मैचेस जीते हैं और सिर्फ एक ही हारा है, और चार में बारह गोल मारे हैं और सात कंसीड किए हैं। तो एक अच्छा मैच देखने को मिल सकता है हमें आज। तो आइए दोनों Team की लाइनअप्स डिस्कस कर लेते हैं एक बार। तो मुंबई सिटी की बात की जाए तो उनकी लाइनअप्स कुछ इस तरीके से होने वाली है। सेंटर फॉरवर्ड रहेंगे डियाज, लेफ्ट विंग पे रहेंगे बिपिन सिंह, राइट विंग पे रहेंगे चांगते। मिडफील्ड की बात करें तो लेफ्ट मिडफील्डर रहेंगे अपुया, सेंट्रल मिडफील्डर जाहू और right midfielder Greg Stewart. Defence की बात करें तो लेफ्ट बैक पे होंगे देसाई, दो सेंटर बैक होंगे मेहताब, फॉल खेलेंगे या ग्रिफिथ खेलेंगे, देखते हैं कौन स्टार्ट करता है, और राइट बैक पे रहेंगे भीके और गोल कीपरिंग में रहेंगे फुरबा। तो ये मुंबई सिटी की लाइनअप रहेगी। नेक्स्ट लाइनअप देख लेते हैं एक बार चेन्नई एफसी की भी, इनकी क्या लाइनअप रहने वाली है आज के मैच में। तो इनकी लाइनअप कुछ इस तरीके से रहेगी। सेंटर फॉरवर्ड रहेंगे स्लिस्कोविच नौ नंबर, और लेफ्ट पे होंगे उनके प्रशांत और राइट पे होंगे विंसी। विंसी की जगह थापा भी स्टार्ट कर सकते हैं आज, देखते हैं वो स्टार्ट करते हैं या नहीं, इंजरी से कम बैक कर रहे हैं। मिडफील्ड में बात करें तो सेंट्रल मिडफील्डर होंगे सौरभ दास अठारह नंबर, लेफ्ट पे होंगे उनके ड्यूकर ट्वेंटी सिक्स और राइट पे होंगे एडविन आठ नंबर। चार डिफेंडर्स रहेंगे, लेफ्ट से स्टार्ट करते हुए लेफ्ट बैक होंगे सांगवान सत्ताईस नंबर, दो सेंटर बैक होंगे वाफा और डियांगने और राइट बैक पे होंगे अजीत कुमार और गोलकीपर होंगे देवजीत।
अब सेक्शन वाइज सिलेक्शन कर लेते हैं प्लेयर्स का अकॉर्डिंग टू their performance. तो स्ट्राइकर सेक्शन में आए अगर हम, तो सबसे पहले आपको दिखेंगे स्लिस्कोविच। सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है इनका, ऑलमोस्ट 87%। चांस क्रिएट करते हैं ये अच्छे खासे, और गोल चार मार चुके हैं अभी तक ये, असिस्ट दो कर चुके हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे ये। सिलेक्शन भी काफ़ी हाई है और सत्तर से अस्सी मिनट खेल के जाते हैं, तो इनको हम अपनी Team में ज़रूर रखेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं ग्रेग स्टुअर्ट, ऑलराउंड प्लेयर हैं ये, मिडफील्ड में खेलते हैं, लेकिन ये आप एक तरीके से ऐसे मानिए कि ये पूरी फील्ड पे ही खेलते हैं, अटैक में भी आते हैं, डिफेंस में भी आते हैं, हर तरीके से आपको पॉइंट्स दे के जाते हैं, ठीक है। दो गोल मार चुके हैं अभी तक, छः असिस्ट कर चुके हैं, और चांस क्रिएशन भी सबसे ज़्यादा है इनका लीग के अंदर। I think पंद्रह चांसेस क्रिएट किए हैं इन्होंने, पासेस भी बहुत करते हैं, तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया पिक। सिलेक्शन परसेंटेज छप्पन है, पता नहीं कैसे। और डियाज आपको दिख रहे हैं नेक्स्ट, अली जहाँ तक है नहीं खेलेंगे, खेलते भी हैं तो प्रशांत की जगह स्टार्ट करेंगे, तो इनका अभी के लिए हम इन्हें कंसिडर नहीं कर रहे हैं। डियाज की बात करें तो डियाज अभी तक पाँच गोल मार चुके हैं, दो असिस्ट कर चुके हैं, चांसेस भी काफ़ी क्रिएट करते हैं, ग्यारह चांसेस क्रिएट किए हैं इन्होंने, और साठ से नब्बे मिनट में कभी भी ये सब्सटीट्यूट हो सकते हैं, लेकिन काफ़ी डेंजरस हैं, तो मैं इनको अपनी Team में ज़रूर रखूँगा। फिर आते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड की बात करें तो एल ख्याती, जैसे मैंने आपको बताया, ये आज नहीं स्टार्ट करेंगे, इनफैक्ट ये सब्सटीट्यूट भी नहीं होंगे, बेंच पे भी नहीं रहेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं जाहू, ये सिटी का पूरा गेम चलाते हैं, ठीक है। ये सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी हाई है इनका, टैकल इंटरसेप्शन बहुत हाई रहता है इनका, पासेस बहुत हाई रहता है इनका, और चांस भी क्रिएट करते हैं ये, और कभी-कभी ये गोल भी मार देते हैं, ठीक है। तो मिनट्स इनके थोड़ा ये अब इन्हें साठ से सत्तर मिनट के बीच में इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट मैच या मैच फंसा हो तो मे बी इन्हें ज़्यादा भी खिला दिया जाता है, तो इनको मैं अपनी Team में ज़रूर लूँगा। नेक्स्ट है बिपिन। बिपिन खेलेंगे लेफ्ट विंग पे, सिलेक्शन परसेंटेज 85% है इनका, तीन गोल मार चुके हैं, दो असिस्ट कर चुके हैं, चांस क्रिएशन भी अच्छा रहता है इनका, पासेस भी ठीक ठाक कर लेते हैं, और मिनट्स नब्बे मिनट खेलते हैं पूरा मैच, तो इनको भी हम अपनी Team में ज़रूर लेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं चांगते। मैं ये रिस्क ले रहा हूँ, ठीक है, आप चाहें तो बिपिन सिंह और चांगते दोनों को ले सकते हैं, मैं चांगते को ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। काफ़ी बड़ा रिस्क है ये, मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, तो आप चाहें तो चांगते को ले सकते हैं बिपिन की जगह, या फिर आप दोनों को भी ले सकते हैं, ठीक है, ये आपके ऊपर है कम्प्लीटली। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं ड्यूकर, सिलेक्शन परसेंटेज सत्ताईस परसेंट है, एक गोल मार चुके हैं, दो असिस्ट कर चुके हैं, चांसेस क्रिएट करते हैं अपनी Team के लिए, और टैकल इंटरसेप्शन भी इनका ठीक रहता है। अराउंड पैंतालीस से नब्बे मिनट में कभी भी सब्सटीट्यूट किया जा सकता है इन्हें, लेकिन मैं इन्हें अपनी Team में लेके चलूँगा, ठीक है।
नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं प्रशांत, तो इनका कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है और लास्ट मैच में तो उन्हें 45 मिनट्स पे सब्सिट्यूट भी कर दिया गया, तो मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं लालिंग माविया। लास्ट मैच में उन्होंने दो गोल मारे। जनरली गोल्स के लिए जाने नहीं जाते हैं ये, डिफेंसिव पॉइंट्स के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं, लेकिन एक अच्छे पॉइंट पिक हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मैं इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ। नेक्स्ट आपको दिखेंगे चेन्नई एफसी के बरेटो। बरेटो भी जहाँ तक है स्टार्ट करेंगे, और बरेटो नहीं स्टार्ट करते हैं तो उनकी जगह थापा स्टार्ट करेंगे, लेकिन मैं दोनों को ही नहीं पिक करूँगा क्योंकि कुछ श्योर नहीं है इन दोनों का। गोल मारेंगे तभी पॉइंट देंगे, और थापा तो इंजरी से बैक कम बैक कर रहे हैं तो कुछ श्योरिटी नहीं है कितने मिनट्स खेलेंगे ये, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहे हैं एडविन वेंसपॉल, ये आपको डिफेंसिव पॉइंट देके जाएंगे अच्छे खासे, टैकल इंटरसेप्शन, पासेस, मिनट सत्तर साठ से सत्तर मिनट खेलते हैं, सब्सिट्यूट कर दिया जाता है उसके बाद इन्हें। टैकल इंटरसेप्शन इनका अच्छा रहता है, चांस भी क्रिएट करते हैं ये, तो एक पॉइंट पिक हो सकते हैं, बट सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है, तो मैं अभी के लिए इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। नेक्स्ट हम चलेंगे, हम बात कर लेते हैं सौरभ दास की, ये आज स्टार्ट कर सकते हैं। इनकी बात करें तो ये भी आपको मेनली डिफेंसिव पॉइंट ही देंगे, गोल थ्रेट नहीं है ये, ठीक है। स्टार्ट करेंगे तो पूरे नब्बे मिनट खेलते हैं, ठीक है। टैकल काफ़ी हाई है इनका और चांसेस तो कम ही क्रिएट करते हैं, इंटरसेप्शन भी ओके ओके है, ठीक है। पासेस ज़्यादा नहीं आते, बीस पच्चीस पासेस करते हैं, तो मैं इन्हें भी ड्रॉप करके चल रहा हूँ। सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी कम है। नेक्स्ट आते हैं हम डिफेंस में। डिफेंस की बात की जाए तो सबसे पहले आपको दिख रहे हैं मेहताब, इनको मैं अपनी Team में ज़रूर लूँगा क्योंकि काफ़ी अच्छे टैकल इंटरसेप्शन और पासेस के पॉइंट देके जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। नेक्स्ट हैं ग्रिफिथ्स। अब ग्रिफिथ्स स्टार्ट करते हैं या मोटाडो फॉल स्टार्ट करते हैं, ये देखना होगा। लास्ट मैच में मोटाडो फॉल ने स्टार्ट किया। मोटाडो फॉल अगर स्टार्ट करेंगे तो हेडर में बहुत ही अच्छे हैं ये, हेडर से गोल आने का चांस इनका बहुत हाई रहता है, स्पेशली सेट पीसेस में जब कॉर्नर्स और फ्री किक्स होती हैं, ठीक है। तो अगर ये स्टार्ट करते हैं तो मैं इनको अपनी Team में ज़रूर लूँगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं सांगवान, जो कि लेफ़्ट बैक खेलेंगे चेन्नई से, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तीन चार मैचों से, ठीक है। तो टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट अच्छे करते हैं, पासेस तो ज़्यादा नहीं आते इनके, लेकिन टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट अच्छे रहते हैं, तो इनको मैं अपनी Team में लूँगा। नेक्स्ट आपके पास हैं भीके। भीके भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और जनरली भी अच्छा ही खेलते हैं, अटैक में भी हेल्प करते हैं, तो टैकल इंटरसेप्शन, पासेस के पॉइंट भी इनके अच्छे रहते हैं, चांस भी क्रिएट करते हैं ये, तो इनको भी मैं अपनी Team में ज़रूर लूँगा। अब भीके या देसाई में से कोई आप एक और ले सकते हैं, देसाई भी स्टार्ट करेंगे आज जहाँ तक है, लेकिन अभी थोड़ा ये इंजरी से वापसी कर रहे हैं तो मिनट्स इनके श्योर नहीं हैं और अभी इनका गेम भी श्योर नहीं है कि कैसा खेलेंगे इंजरी के आने के बाद। लास्ट मैच में ये अच्छा खेले थे, पूरे नब्बे मिनट खेल के गए हैं, लेकिन अब जो Team सामने है वो थोड़ा सा मुश्किल है पिछली Team से। तो अभी के लिए मैं भीके को ही लेके चलूँगा, ठीक है। और गोल कीपरिंग सेक्शन में मैं मजूमदार को लूँगा चेन्नई के, क्योंकि मुझे लगता है मुंबई का अटैक बहुत ख़तरनाक है और वही ज़्यादा अटैम्प्ट्स करेगा गोल पे, तो मजूमदार ज़्यादा सेव्स करेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों हमारी ये Team तैयार हो रही है, ठीक है। अब कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात। तो कैप्टनसी में आप मेरे हिसाब से बेस्ट ऑप्शन ग्रेग स्टीवर्ट है, ठीक है। आप डीएस को भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है, बट मेरे हिसाब से आज ग्रेग स्टीवर्ट बेटर ऑप्शन है, ठीक है। और अगर मिडफील्ड में जाएं, आप थोड़ा रिस्क लेना चाहते हैं तो आप बिपिन को बना सकते हैं, है ना। जाहू को मैं आपको नहीं बोलूँगा बनाने के लिए because कुछ थोड़ा ज़्यादा रिस्क हो जाएगा और साठ मिनट ही खेलते हैं ये, ठीक है। बिपिन को आप बना सकते हैं, लेकिन ये भी थोड़ा सा रिस्की ही रहेगा, ठीक है। और डिफेंस में मैं आपको कोई सजेस्ट नहीं करूँगा, फॉल को बना सकते हैं, लेकिन अगर गोल नहीं आया तो ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, इसलिए बेस्ट ऑप्शन मेरे हिसाब से ग्रेग स्टीवर्ट है। वाइस कैप्टनसी की बात करें तो उस उसमें हमारे पास कई ऑप्शन हैं। आप डीएस को बना सकते हैं, ठीक है, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं डीएस। आप स्लिस्कोविच को बना सकते हैं, ये भी बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। और मिडफील्ड में बात करें तो Bipin Singh is a very good option for vice captaincy, ठीक है। अगर इनका गोल आता है तो बहुत पॉइंट देखे जाएंगे आपको। और डिफेंस में बात करें तो आप फॉल को वाइस कैप्टन बना सकते हैं या फिर आप भीके को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। तो वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस मैंने आपको दे दिए। मेरा जो वाइस कैप्टन रहेगा अभी के लिए वो डियाज रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से अभी हमारी Team बन रही है। बाकी लाइनअप्स आने के बाद जो भी अपडेट्स होती हैं वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ें। और अगर आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो वो करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बेल आइकन के पास आपको सब्सक्राइब दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद आप नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें। इससे होगा ये कि जो भी वीडियोस हमारे अपलोड होंगे उनकी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाएगी और आप उन वीडियो की मदद से एक अच्छी और बैलेंस Team तैयार कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बेल आइकन के जस्ट ऊपर आपको मोड़ दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। Then join our official Telegram channel के पास आपको मोड़ दिखाई देगा, उसे प्रेस करें, लिंक आपको दिख जाएगा, उसके थ्रू हमारे चैनल से आप जुड़ जाएं। Team वहीं पे मिलेगी पाँच से दस मिनट पहले आपको, ठीक है। जो भी फाइनल अपडेट्स होंगी, लाइनअप्स होगा, पोजीशन होगी प्लेयर्स की, सब वहीं पे दी जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।